पृथ्वी पर केवल 11 फीसदी भूभाग ऐसा है जहां की परिस्थितियां कृषि के अनुकूल हैं। वर्तमान समय में कृषि फसलों के अंतर्गत लगभग सात करोड़ चालीस लाख वर्ग किलोमीटर भूमि है। पूंजीवादी औद्योगिक देशों में नगरीय विकास और सड़क निर्माण के कारण मूल्यवान कृषि भूमि खत्म होती जा रही है। विकसित देशों में कृषि भूमि का 3000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र प्रतिवर्ष नगरीय विकास के लिए प्रयुक्त किया जा रहा है। पहले कृषि परंपरागत यंत्रों से की जाती थी, जिससे समय तो अधिक लगता था, किंतु किसी प्रकार की पर्यावरण या पारिस्थितिकी समस्या उत्पन्न नहीं होती थी। किंतु अच्छे उत्पादन हेतु कृषि में व्यापक स्तर पर मशीनीकरण हुआ। रासायनिक खादों के अतिशय प्रयोग से भूमि की उर्वरता आगे चलकर कम होने लगती है। कृषि में अधिक पैदावार एवं खरपतवार तथा कीटों के नाश हेतु कीटनाशक दवाओं का प्रयोग भी तीव्र गति से बढ़ा है। भारत में विगत 30 वर्षों के दौरान कीटनाशकों का प्रयोग 11 गुना बढ़ गया है, किंतु कीटाणुओं द्वारा भी इन कीटनाशकों की प्रतिरोध की क्षमता विकसित कर लिए जाने के कारण कृषि उपज की हानि में दुगने से अधिक की वृद्धि हुई है। लगभग यही स्थिति संपूर्ण विश्व की है। एफएओ के आकलन के अनुसार कीटाणुनाशकों के फैले जहर से विश्व में प्रतिवर्ष लगभग दस हजार लोगों की अकाल मृत्यु हो रही है। अनियोजित सिंचाई के चलते कृषि क्षेत्र में भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। नहरों एवं जलाशयों के किनारे जल जमाव होने से एक तरफ जहां अनेक तरह की बीमारियां पैदा हो रही हैं, हरित क्रांति से एक तरफ जहां कृषि में क्रांतिकारी परिवर्तन आया तथा कृषि फसलों में विविधता सहित उत्पादन में वृद्धि हुई, वहीं दूसरी तरफ इससे अनेक तरह की समस्याओं का भी जन्म हुआ, जो लाभ की तुलना में किसी भी दिशा में बेहतर नहीं कहे जा सकते। इस तरह कृषि और पर्यावरण के संबंधों पर चर्चा करने पर यह साफ पता चलता है कि आधुनिक कृषि पद्धतियों से कृषि उत्पादन तो बढ़ा है, किंतु इस उत्पादन द्वारा प्राप्त लाभ की तुलना में इससे होने वाले नुकसान कहीं अधिक हैं। कारण है कि यह आधुनिक कृषि पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के लिए घातक सिद्ध हो रही है, जिसके चलते भूमि प्रदूषण, जल प्रदूषण एवं वायु प्रदूषण जैसी समस्याएं तो उत्पन्न होती ही हैं, हमारा संपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र भी अव्यवस्थित होता जा रहा है, जो हमारे लिए आने वाले दिनों में बेहद खतरनाक साबित होगा।